Hi everyone, welcome back. So this is English grammar series for CAPF Assistant Commandant exam और इस सीरीज के अंदर हम हर एक वो टॉपिक कवर करने वाले हैं जो इस एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट लेक्चर में मैंने डिस्कस किया था कि सिलेबस क्या है इस एग्जाम का। उसके बाद जो मैंने एक लेक्चर लिया था उसमें मैंने टॉपिक डिस्कस किया था, वॉइस के बारे में बात की थी, एक्टिव एंड पैसिव वॉइस क्या होते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कुछ सोल्व किए थे उसमें। आज हम जो हम टॉपिक से शुरुआत करने वाले हैं वो है वर्ब। अब वर्ब एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके एग्जाम के लिए। क्यों? क्योंकि वर्ब अगर आपने ढंग से समझ ली तो वर्ब के बहुत सारे कॉन्सेप्ट आप, आप डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हो। आपके एग्जाम में एक पाँच नंबर का एक क्वेश्चन जरूर आता है जिसमें पाँच पार्ट होते हैं और आपको बोला जाता है करेक्ट द सेंटेंसेस। आपको उसके अंदर मीनिंगफुल करेक्शन करनी है, जो भी नेसेसरी करेक्शन है वो करनी है, और वो तभी कर पाओगे आप जब आपको पता चलेगा इसके अंदर कोई एरर कौन सा किस टाइप का है। तो मेजरली मैंने देखा है अगर पाँच क्वेश्चन है उसमें से दो या तीन एरर हमेशा वर्ब के होते हैं, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के होते हैं, इस तरह के एरर आपको देखने को मिलते हैं। तो वर्ब इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। वर्ब इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब आप वॉइस चेंज करते हो तो उसमें टेंस सेम रहना चाहिए, तो वहां पे भी आपकी वर्ब की वर्ब की नॉलेज बहुत काम आती है। और फिर अगर हम बात करें कि एक पर्टिकुलर वर्ड दिया जाता है आपको, या फिर फ्रेज दी जाती है, या फिर ईडियम दिया जाता है, उनको आपको यूज करना है कोई मीनिंगफुल सेंटेंस बनाने में, तब भी आपकी वर्ब की नॉलेज चेक होती है। तो ये तीन एरियाज है जहां पे मुझे लगता है कि मैक्सिमम वर्ब को यूज किया जाता है, राइट। अब हम देखते हैं वर्ब होता क्या है। तो यहां से हमारा लेक्चर शुरुआत होता है कि व्हाट इज वर्ब. ये बेसिक जानकारी आपको पता होनी चाहिए। अब वर्ब क्या है? एक वर्ड है that is use to tell something about a person और अ थिंग। वर्ब एक वर्ड है जो कि हमें बताती है किसी पर्सन और थिंग के बारे में कि व्हाट अ पर्सन डज, कि कोई पर्सन करता क्या है, और what is done to a person, उस पर्सन के साथ क्या हुआ है। जब उसका एक्टिव मीनिंग होता है तो ये वाला आपको सेंटेंस यूज करना पड़ता है। मतलब इन एन एक्टिव सेंटेंस इसमें पर्सन डूअर होता है, but in a passive sentence यहाँ पे पर्सन जो होता है वो रिसीवर होता है। बस इतना सा डिफरेंस है। तो ये तो थी हमारी verb is a word that is used to tell something about a person और a thing. Here we are talking about a person. Person के बारे में बात कर रहे हैं जब पर्सन इन एक्टिव सेंटेंस है और जब पर्सन इन पैसिव सेंटेंस है। लेकिन जब हम थिंग के बारे में बात करते हैं जो नॉन लिविंग थिंग है, तो वहां पे जब हम बात करते हैं तो हमें ये देखना पड़ेगा व्हाट अ पर्सन और अ थिंग इज. अगर हमें उसकी कोई स्टेट बतानी है, उसकी कोई क्वालिटी बतानी है, उसका कोई प्रोफेशन बताना होता है, तो वहां पे भी हम वर्ब को यूज करते हैं। और यहाँ पे हमने कौन सी वर्ब यूज की है? इज. इज कैसी वर्ब है? लिंकिंग वर्ब है, जो कि क्या लिंक करती है? किसी कॉम्प्लीमेंट को अपने सब्जेक्ट से। यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट क्या है? केमिस्ट। और सब्जेक्ट क्या है? My brother.
तो ये जो केमिस्ट है ये कॉम्प्लीमेंट है, और ये कॉम्प्लीमेंट किसके लिए यूज हुआ है, इस सब्जेक्ट के लिए यूज हुआ है, और ये इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट की कुछ ना कुछ क्वालिटी को बता रहा है। तो आपके सामने सेंटेंस है my brother is a chemist, right, my brother is a chemist. तो केमिस्ट क्या है यहाँ पे, एक पर्टिकुलर कॉम्प्लीमेंट है जो कि माय ब्रदर के लिए यूज किया गया है, और ये बता क्या रहा है, what a person और अ थिंग is. यहाँ पे वो आदमी या फिर कोई पर्टिकुलर थिंग वो है क्या एक्चुअली। यहाँ पे हम देख रहे थे what a person और थिंग डज, here it, यहाँ पे एक्टिव वर्ब यूज की गई है। यहाँ पे हम देखेंगे what is done to a person और थिंग, किसी पर्सन और थिंग के साथ क्या किया जा रहा है, तो ये पैसिव मीनिंग के साथ होगा। तो इस तरह से चीजें रहेंगी। और भी आगे देखते हैं। अब हम देखते हैं टू क्लासेस ऑफ वर्ब हैं। क्लास के अंदर अगर हम डिवाइड करें वर्ब को तो दो क्लासेस हैं। पहली ऑक्सिलरी वर्ब जिसको हम जनरली हेल्पिंग वर्ब भी बोल देते हैं, और दूसरी है हमारी ऑर्डिनरी और रेगुलर वर्ब। ऑर्डिनरी और रेगुलर वर्ब यहाँ से जनरली आपके क्वेश्चन मेजरली पूछे जाते हैं आपके एग्जाम के अंदर। अब हम आते हैं ऑक्सिलरी वर्ब कौन सी होती है, ये भी दो टाइप की होती है। Further it is divided into two parts. पहली ऑक्सिलरी वर्ब का पार्ट के बारे में बात करें, that is primary auxiliary verb. दूसरा देखें तो modal auxiliary verb. Primary auxiliary verb जो है it is one of the important verbs, ये आपको आनी चाहिए क्योंकि प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब भी तीन वर्ब होती हैं। पहली है बी की फॉर्म, दूसरी है हैव की फॉर्म और तीसरी है डू की फॉर्म। डू की फॉर्म आपकी जनरली यूज होती है जहां पे आपको किस तरह के सेंटेंस बनाने पड़ते हैं, इंटेरोगेटिव, राइट। तो वहां पे डू की फॉर्म हम यूज करते हैं या फिर किसी चीज को एम्फेसाइज करने के लिए हम डू की फॉर्म यूज करते हैं। बी की फॉर्म वहां पे बनाते हैं जहां पे हमें कॉन्टिन्यूस सेंटेंस बनाना हो या फिर हमें पैसिव बनाना हो। जनरली मैं बता चुका हूं आपको बी की फॉर्म दो ही तरीके से यूज हो सकती है, या तो बी की फॉर्म के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज करोगे या फिर बी की फॉर्म के साथ वर्ब की आईएनजी फॉर्म करोगे। वो वर्ब की आईएनजी फॉर्म जब यूज करोगे तो वो एक कॉन्टिन्यूस सेंटेंस बनाएगा, it would be in a continuous form. जब आप वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज करोगे बी की फॉर्म के साथ तो वो पैसिव वॉइस बनाएगा, ठीक है। और इसके साथ हम हैव जो है, जब इसको as an auxiliary verb use करेंगे तो हैव के साथ हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म आपको यूज करनी ही पड़ेगी। अगर हैव आपने as an auxiliary verb use किया है तो उसके साथ जरूरी है आपको वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज करना, नहीं तो काम चलेगा नहीं। ओके, if have और हैव की कोई भी वो फॉर्म, हैज, हैव, हैड, कोई भी फॉर्म अगर आपने यूज की है एज एन ऑक्सिलरी वर्ब तो उसके साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म बनानी पड़ेगी आपको to make it a perfect tense, उसको परफेक्ट टेंस बनाने के लिए, ठीक है। डू, डज और डिड ये आपको किस सेंटेंसेस के अंदर जनरली यूज करने को मिलेंगे, यहाँ पे इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस के अंदर, इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस के अंदर डू, डज और डिड की फॉर्म आप यूज करोगे, या फिर किसी पर्टिकुलर सेंटेंस या फिर किसी एक्शन को एम्फोसाइज करने के लिए, राइट। जैसे मैं बोलूं ही carried out an attack. यहाँ पे कैरिड वर्ब जो है ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, वर्ब की सेकंड फॉर्म है। अगर मैं इस एक्शन को एम्फेसाइज करना चाहूँ कि उसने अटैक किया, तो यहाँ पे मैं डू की फॉर्म यूज करूंगा डिड, क्योंकि यहाँ पे टेंस जो है पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज हुई है, इस हिसाब से डू की जो है सेकंड फॉर्म आएगी डिड। फिर मैंने लिखा ही डिड, फिर कैरी आउट एन अटैक। तो यहाँ पे जब मैंने डू की फॉर्म यूज की और उसके साथ वर्ब की बेस फॉर्म यूज की, तो इसको मैं एम्फसाइज करना चाहता हूँ इस एक्शन को। इसमें और इसमें कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, लेकिन जब मैंने डू की फॉर्म यूज की तो इसमें एम्फेसिस ज़्यादा हो गया, he did carried out an attack. Okay, तो ये हो गया। अब हम आते हैं मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब। ये मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब जो होती हैं, विल होता है, मस्ट होता है, शुड होता है, मे होता है। Will, must, should, may, okay, can भी होता है। So this modal auxiliary verbs कहाँ पे यूज होती हैं? समटाइम्स जब हम मूड को डिफाइन करते हैं, ठीक है, जब हम मूड पढ़ेंगे उसमें मैं बताऊंगा। तो ये था हमारा ऑक्सिलरी वर्ब के दो पार्ट, प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब और modal auxiliary verb. Primary auxiliary verb जो है बी है वो डू होती है। अगर हम बी की फॉर्म के साथ दो ही तरीके से उसको यूज कर सकते हैं, या तो वर्ब की थर्ड फॉर्म उसके साथ यूज करके पैसिव में कन्वर्ट करेंगे, या फिर वर्ब की आईएनजी फॉर्म उसके साथ यूज करके उसको कॉन्टिन्यूस फॉर्म में करेंगे। और ये is, am, are, was, were, was, were, been और बीइंग, ये कैसे यूज करेंगे, that depends upon the subject का नंबर क्या है और पर्सन कौन सा है। नंबर से बात करें सिंगुलर है, प्लूरल है, क्या है। पर्सन की बात करें तो फर्स्ट पर्सन है या सेकंड पर्सन है या थर्ड पर्सन है। और टेंस भी इंपॉर्टेंट है। अगर टेंस आपका प्रेजेंट इनडेफिनिट टेंस है तो आपके पास ऑप्शन रह जाता है यही तीन यूज करने का। अगर पास्ट इंडेफिनिट टेंस है तो यही यूज कर पाओगे। अगर परफेक्ट टेंस है तो बीन यूज कर पाओगे। अगर किसी सेंटेंस के अंदर आपको कंटिन्यूस फॉर्मेट चाहिए तो आप बीइंग यूज करोगे उसके अंदर, ठीक है। तो ये थी हमारी ऑक्सिलरी, ऑक्सिलरी वर्ब के दो पार्ट। फिर हमने देखा था ऑर्डिनरी वर्ब भी होती है जिसको हम रेगुलर वर्ब भी बोलते हैं। तो ये ढेर सारी ऑर्डिनरी वर्ब हैं, आपको हमेशा दिखती ही होंगी, वर्क, प्ले, राइट, दुनिया भर की ऐसी ऑर्डिनरी वर्ब्स हैं। So these are called as an ordinary verb. अब हम आगे चलते हैं। नेक्स्ट इज बी की फॉर्म को हम कैसे यूज कर सकते हैं। अब जैसे मैंने आपको बताया बी की फॉर्म ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुका हूं। बी की फॉर्म दो तरीके से यूज होती है। अगर बी की फॉर्म को आप ऑक्सिलरी वर्ब यूज करोगे तो वो एक तो पैसिव बनाया जा सकता है उसका, किसी भी वॉइस का, और दूसरा उसको कंटिन्यूस फॉर्म में आप लिख सकते हो। जब आप बी की फॉर्म को ऑक्सिलरी लिखोगे तो यहाँ पे जो लिखा है ये एक्टिव फॉर्म के अंदर है। बी की फॉर्म is होगी और वर्ब आईएनजी फॉर्म के अंदर होगी, एक्टिव हो गया। यहाँ पे बी की फॉर्म वॉज होगी और यहाँ पे वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज हुई है, कॉल की, कॉल्ड यूज किया गया है, ये पैसिव बन गया।
अगर बी की फॉर्म को आप ऑक्सिलरी वर्ब नहीं यूज कर ले, डायरेक्ट आप रेगुलर या फिर ऑर्डिनरी वर्ब यूज कर रहे हो, तो उस केस में आपके सामने ये चीज है, उसको हम ऑर्डिनरी वर्ब बोलेंगे। मतलब वो एज ए ऑक्सिलरी वर्ब नहीं यूज हुई है, वही मेन वर्ब है, वही ऑर्डिनरी वर्ब है। तो इस केस में शी इज अ डॉक्टर, यहाँ पे डॉक्टर क्या है, कॉम्प्लीमेंट है शी के लिए, ठीक है। तो जैसे हमने देखा था, मैंने जब आपको वर्ब की डेफिनेशन बताई, verb is a word which tells what a person और अ थिंग इज। अब यहाँ पे ये इज जो है ये एक वर्ब है जो कि हमें बता रही है what this person she is, ये है क्या, यहाँ पे ये डॉक्टर है, ओके। तो हमें इसका कॉम्प्लीमेंट पता चल गया। अब शी वॉज प्रेजेंट, यहाँ पे वॉज भी क्या है, बी की फॉर्म है, प्रेजेंट एक एडजेक्टिव है, तो यहाँ पे उसकी स्टेट बताई जा रही है, शी वॉज प्रेजेंट, ओके। तो ये एक छोटे से यूसेज हैं बी की फॉर्म के, जब be as an auxiliary verb use होती है और बी एज अ रेगुलर या फिर ऑर्डिनरी वर्ब होती है। अब हम बात करते हैं कि kinds of verb, this is important कि कितनी तरह की वर्ब्स हैं। काइंड्स ऑफ वर्ब की बात करें, क्लासेस ऑफ वर्ब हमने देख लिया, क्लासेस दो थी, ऑक्सिलरी वर्ब और ऑर्डिनरी वर्ब। अब काइंड्स ऑफ वर्ब की बात करें तो दो तरह की है, फाइनाइट वर्ब और non finite verb. Finite verb वो होती हैं जो जिन वर्ब को हम किसी सब्जेक्ट के नंबर और पर्सन के अकॉर्डिंग चेंज करें। Finite verb has a subject of its own and it is limited by the person and the number of the subject. जो भी सपोज अगर मैं लिखूं ही गोज टू स्कूल, अगर मैं लिखूं दे गो टू स्कूल, यहाँ पे मैंने गोज लिखा, यहाँ पे मैंने गो लिखा, क्योंकि यहाँ पे जो सब्जेक्ट है यहाँ पे थर्ड पर्सन सिंगुलर प्रोनाउन है, और यहाँ पे ये लिखा मैंने दे, ये थर्ड पर्सन प्लूरल प्रोनाउन है। तो यहाँ पे वर्ब कैसी यूज हुई, ही के साथ सिंगुलर वर्ब, यहाँ पे वर्ब कैसी यूज हुई, प्लूरल वर्ब। तो ये यही कहना चाहता है कि फाइनाइट वर्ब कैसी होती है। फाइनाइट वर्ब जो है डिपेंड करती है सब्जेक्ट के नंबर पे, और दूसरी बात सब्जेक्ट के पर्सन पे, किस तरह का पर्सन है, फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन। अब आपके सामने एक क्वेश्चन है, एक एग्जाम्पल है, शी इज प्लेइंग टेनिस। हालांकि इतना इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल नहीं है, लेकिन फिर भी देख लो, she is playing a tennis. यहाँ पे इज प्लेइंग क्या है, ये एक वर्ब है और कॉन्टिन्यूस टेंस के अंदर है। अब हम देखते हैं जब हम फाइनाइट वर्ब की बात कर रहे हैं तो फाइनाइट वर्ब के अंदर भी डिवीजन है। पहला ट्रांजिटिव वर्ब। ट्रांजिटिव वर्ब कौन सी होती है? वो वर्ब जो कोई एक्शन कैरिड आउट करती हैं, जो मैंने ऑलरेडी बता चुका हूं आपको वॉइसेस के अंदर। सो ट्रांजिट का मतलब होता है to move, and the action of the transitive verb, कोई भी ट्रांजिटिव वर्ब का जो भी एक्शन होगा वो किस पे ट्रांसफर होगा, ऑब्जेक्ट पे, वो दोबारा से सब्जेक्ट पे ट्रांसफर नहीं होगा। कोई भी ट्रांजिटिव वर्ब उसका जो भी एक्शन होता है वो ट्रांसफर ऑब्जेक्ट पे होता है। अगर किसी वर्ब का एक्शन ट्रांसफर दोबारा से सब्जेक्ट पे हो रहा है तो वो वर्ब कौन सी है? इंट्रांजिटिव वर्ब। और उसके बाद कोई ऑब्जेक्ट नहीं लिखा जाता, क्योंकि उस वर्ब का एक्शन तो है सब्जेक्ट पे ही जा रहा है, वर्ब ऑब्जेक्ट लिखने की जरूरत ही नहीं है। जैसे इसमें देखिए, शी राइट्स अ लेटर, यहाँ पे राइट्स कैसी वर्ब है? ट्रांजिटिव वर्ब है, क्योंकि इसके बाद हमने क्या लिखा है? एक ऑब्जेक्ट लिखा है। अब राइट्स जो वर्ब है इसका एक्शन जो है it is passed on to this object a letter, ठीक है। तो ये थी ट्रांजिटिव वर्ब की बात। ट्रांजिटिव वर्ब के बाद हम देखते हैं कि अब इनट्रांजिटिव वर्ब कौन सी होती है। इंट्रांजिटिव वर्ब वो होती है those verbs does not pass over to the action, मतलब the action of intransitive verb does not pass over to the object. जो भी इंट्रांजिटिव वर्ब का एक्शन होगा वो किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर पास नहीं होगा, it goes back to the subject. जैसे मैं बात करूं, he died in a war, he died in a war, यहाँ पे जो डाई वर्ब है इसकी सेकंड फॉर्म यूज की गई है पास्ट इंडेफिनिट टेंस, और ये जो डाई वर्ब है ये इंट्रांजिटिव है, क्योंकि डाई क्या है? हैपनिंग है, और किल्ड जो वर्ब होती है ये ट्रांजिटिव वर्ब होती है कि आप किसी को मारते हो। डाई जो है खुद ब खुद होता है, ओके। तो it is a it is a happening and it is killed क्या होती है? Killed is a action verb, और इसके बाद आपको कोई ऑब्जेक्ट लिखना पड़ेगा, जैसे ही किल्ड समवन, उसने किसी को मारा, तो किल्ड वर्ब जो है ट्रांजिटिव वर्ब है और उसके बाद मैंने ऑब्जेक्ट भी लिख दिया। लेकिन डाई वर्ब क्या इंट्रांजिटिव वर्ब है, उसके बाद मैंने कोई ऑब्जेक्ट नहीं लिखा, उसके बाद मैंने इन प्रपोजिशन लिखी और ये जो वॉर है इन प्रपोजिशन का ऑब्जेक्ट बन गया। तो डाई क्या होगी? इंट्रांजिटिव वर्ब, उसके बाद कोई भी आप ऑब्जेक्ट यूज नहीं कर सकते, और इस डाई वर्ब का जो भी इफेक्ट है वो दोबारा से सब्जेक्ट पे जा रहा है, he died in the war. लेकिन यहाँ पे किल्ड का जो भी इफेक्ट है वो समवन पे जा रहा है, ऑब्जेक्ट पे, ठीक है, इतना डिफरेंस है। Now she cried a lot, ये भी इंट्रांजिटिव वर्ब है। क्राइड जो है इसका जो भी एक्शन है वो दोबारा से सब्जेक्ट के ऊपर जा रहा है। केम जो है इसका भी एक्शन किसके ऊपर जा रहा है? सब्जेक्ट के ऊपर। तो ये आपको बेसिक जानकारी इसकी पता चल गई। और पहली क्लास में मैंने बताया था, इससे पहले जो क्लास मैंने बताई थी कि ट्रांजिटिव वर्ब ही सिर्फ पैसिव वॉइस के अंदर चेंज हो सकती है और कोई भी इंट्रांजिटिव वर्ब को पैसिव वॉइस के अंदर चेंज नहीं किया जा सकता है। जैसे इसके अंदर आप देखोगे क्राइड और केम, इसको आप पैसिव के अंदर नहीं कन्वर्ट कर पाओगे। अब देखते हैं नॉन फाइनाइट वर्ब। पहला हमने देखा फाइनाइट वर्ब। अगर काइंड्स ऑफ वर्ब की बात करें तो मैंने बताया कि फाइनाइट वर्ब होती है, नॉन फाइनाइट वर्ब होती है। और फाइनाइट वर्ब की भी क्लासेस हैं, उसमें मैंने बताया कि कौन सी, पहली ट्रांजिटिव वर्ब और दूसरी इंट्रांजिटिव वर्ब। अब हम देखते हैं non finite verb. Non finite verb जो है they are not limited by the person and the number of the subject, कि सब्जेक्ट सिंगुलर है, प्लूरल है, या फिर फर्स्ट पर्सन का है, सेकंड पर्सन का है, थर्ड पर्सन का है, they are not limited by it. तो सब्जेक्ट से उनको कुछ ज़्यादा लेना देना नहीं है, and they are used without mentioning any subject. Non finite verbs are three kinds. पहली इन्फिनेटिव, इन्फिनेटिव तो आपको पता ही होगा, टू प्लस वर्ब की बेस फॉर्म। जिरंड क्या होता है? वर्ब की ऐसी आईएनजी फॉर्म जो कि एज अ नाउन की तरह यूज हो। पार्टिसिपल क्या होता है? वर्ब की ऐसी आईएनजी फॉर्म जो कि एक एडजेक्टिव की तरह यूज हो। बस इतना याद रख लो। इन्फिनेटिव टू प्लस वर्ब की बेस फॉर्म, जिरंड वर्ब की ऐसी आईएनजी फॉर्म जो कि एक नाउन की तरह यूज हो, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट की तरह यूज हो। पार्टिसिपल वर्ब की ऐसी आईएनजी फॉर्म जो कि एक एडजेक्टिव की तरह यूज हो। पहला एग्जांपल देखते हैं, she comes here to study, to plus verb की बेस फॉर्म, ये क्या है? Infinitive. We saw them waiting for the bus, यहाँ पे जो वेटिंग फॉर द बस है, दिस इज एन एक्शन, ये पूरा का पूरा एक एक्शन है। सपोज आप बस स्टॉप पे खड़े हो और आपके फ्रेंड आपके सामने खड़े हैं और आपने देखा, मतलब across the road when you see कि उसके दूसरी तरफ भी एक बस स्टॉप है और आप दूसरे बस स्टॉप पे हो और आप अपने फ्रेंड्स को देख रहे हो, they are also waiting for the bus. So we saw them waiting for the bus. तो एक पर्टिकुलर एक्शन था कि वो 10 मिनट से किसी बस के लिए वेट कर रहे थे, तो 10 मिनट के लिए वो एक्शन जो था वैलिड था। तो यहाँ पे वही लिखा गया है, we saw them waiting for the bus. ये वेटिंग जो है उस एक्शन के लिए बोला गया है, वी सो देम, जो वो आपके फ्रेंड जो है वहाँ पे वो वेट कर रहे थे, तो ये जो वेटिंग है यहाँ पे जेरंड है। Next is she likes reciting poem. यहाँ पे जो रिसाइटिंग है ये एडजेक्टिव है और ये एज ए, ये पार्टिसिपल है जो कि एडजेक्टिव की तरह बिहेव कर रहा है और ये शी के लिए यूज किया गया है। She likes reciting poem. Okay, तो यहाँ पे ये नॉन फाइनाइट वर्ब्स हैं, आपको पता होना चाहिए। सीडीएस एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है, CAPF में कभी-कभी पूछी जाती है। रूल्स ऑफ वर्ब की बात करें तो पहला रूल आपके सामने है। फर्स्ट रूल इज, जब दो और दो से ज्यादा सब्जेक्ट्स इन सभी प्रेपोजिशन से कनेक्ट हों, as well as, like, unlike, beside, in addition to, with, together with, along with, and not, rather than, not less than, except, nothing but, more, तो अगर ये इस तरह के कंजंक्शंस और प्रेपोजिशन से कनेक्ट किए जाएँ दो या दो से ज्यादा सब्जेक्ट, तो उस केस में वर्ब किसके अकॉर्डिंग यूज होगी? Verb will be use according to the first subject. अगर इसमें दो, इसमें दो, अ, अगर आप देखोगे इसमें दो सब्जेक्ट्स हैं और उसके बाद कोई वर्ब लिखी गई है, तो ये जो वर्ब है ये पहले वाले ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आएगी, पहले वाले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आएगी, ठीक है। तो इसमें ये कहा जा रहा है। लेकिन इसके साथ ही मैं दूसरा कंसेप्ट दिखाऊँगा जिसमें आप नीदर नॉर, ईदर और वो वाले कॉन्सेप्ट यूज करोगे, वो कोरिलेटिव कंजंक्शन यूज करोगे, तो उसमें जो वर्ब है वो नियरेस्ट सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आती है, लेकिन इसमें जो वर्ब है जो पहले वाला सब्जेक्ट होता है उसके अकॉर्डिंग आती है। कुछ एग्जाम्पल से समझिए। The director, this is the subject number 1, यहाँ फिर अब हमने एज वेल एज जो है प्रेपोजिशन यूज की। फिर हमने देखा द डांसर्स, अब हमने जो वर्ब यूज़ की है वर ऑनर्ड, हालांकि ये पैसिव वॉइस है, वर के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ की गई है, लेकिन ये जो वर्ब है वर ऑक्सिलरी वर्ब, ये हमने प्लूरल यूज़ किया है, किसके अकॉर्डिंग, द डांसर के, लेकिन ये गलत है। यहाँ पे इस केस में सब्जेक्ट क्या है, द डायरेक्टर, जो कि सिंगुलर है, तो यहाँ पे जो हमने वर्ब यूज किया है ये गलत है, इसको ड्रॉप करना पड़ेगा, इसको इसकी जगह हमें वॉज लिखना पड़ेगा। इतना समझ में आया? The director as well as the dancer was honoured by the public. तो ये समझिए। सेकंड केस के अंदर देखिए, the mother and not her children, the mother subject number one and not, ये जो मैंने बताया कि जब भी आपको एंड नॉट मिले या फिर रादर देन मिले और दो सब्जेक्ट को वो ज्वाइन कर रहा हो, तो उसमें पहले वाले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग क्या आती है, वर्ब आती है। लेकिन इस केस में देखोगे the mother and not her children, उसके बाद मैंने क्या लिखा है, हैव बीन, राइट, उसके बाद हैव बीन लिखा है। तो यहाँ पे जब हैव बीन लिखा है तो ये हैव जो है प्लूरल है और चिल्ड्रन क्या है यहाँ पे, अंडरस्टैंड, चिल्ड्रन यहाँ पे सिंगुलर है, सॉरी चिल्ड्रन यहाँ पे प्लूरल है और यहाँ पे वर्ब भी प्लूरल होगी, लेकिन ये इसका सब्जेक्ट नहीं है, इसके साथ जरूर लिखा है, इसका सब्जेक्ट नहीं है। जरूरी नहीं है कोई उसके चीज उसके साथ लिखी है तो वो उसी के लिए यूज हुई है, it is not always mandatory. ये इसके साथ जरूर लिखा गया है ये पर्टिकुलर द हर चिल्ड्रन, लेकिन ये इस, इस वर्ब का सब्जेक्ट नहीं है। इस वर्ब का सब्जेक्ट कौन है, द मदर। अब द मदर सिंगुलर है तो ये वर्ब गलत यूज हुई है, तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे, हैज, इसको रिप्लेस करके आप हैज लिखोगे, राइट। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट रूल इज, जब दो और दो से ज्यादा सब्जेक्ट्स को आप इन कोरिलेटिव कंजंक्शंस की मदद से उनको ज्वाइन करें, तो यहाँ पे वर्ब किसके अकॉर्डिंग आएगी, nearest to the, nearest to the verb. जो भी सब्जेक्ट नियरेस्ट टू द, जो भी सब्जेक्ट नियरेस्ट टू द वर्ब लिखा होगा उसके अकॉर्डिंग ही वर्ब आएगी। जैसे इस केस में देखिए, neither the student nor the nor their guide. अब यहाँ पे गाइड क्या है, सिंगुलर है, लेकिन वर्ब हमने कैसी यूज कर ली, प्लूरल, तो इसको ड्रॉप कीजिए, इसकी जगह वॉज यूज कीजिए। दूसरे केस में देखते हैं, none but the leaders of our country is responsible. अब none but the leaders, none हो गया एक सब्जेक्ट, बट द लीडर्स क्या हो गया, ऐसे नन प्रोनाउन है और उसके बाद बट लिखा है, एक कंजंक्शन है, उसके बाद हमने द लीडर लिखा है जो कि प्लूरल यहाँ पे, अ, सब्जेक्ट हो जाएगा। None but the leaders of our country is, यहाँ पे जो हमने इज यूज किया है गलत है क्योंकि इज सिंगुलर वर्ब हो गया, लेकिन द लीडर्स क्या हो गया, प्लूरल, प्लूरल सब्जेक्ट हो गया, तो इस, इसके अकॉर्डिंग हमें इज को ड्रॉप करना पड़ेगा और यहाँ पे आर लिखना पड़ेगा, फिर ये ठीक हो जाएगा। तो आप इसको समझे कि जब दो और दो से ज़्यादा सब्जेक्ट कनेक्ट होते हैं किसी कोरिलेटिव कंजंक्शन से, तो आपको क्या करना पड़ेगा, वहां पे जो वर्ब आएगी वो according to the nearest subject आएगी, राइट। नेक्स्ट देखते हैं rule number three. Rule number three में देखिए नीदर ईदर, ये कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जो अगर प्रोनाउन की तरह इनको यूज किया जाए किसी सेंटेंस के अंदर, अंडरस्टैंड कीवर्ड है प्रोनाउन, आपको आइडेंटिफाई करना आना चाहिए किसके अंदर ये प्रोनाउन की तरह यूज हुए हैं और किसी किसके तरह ये डिटर्मिनर। तो ये जो सारे वर्ड्स दिए हुए हैं ये एज अ डिटर्मिनर भी यूज होते हैं, every, each, anyone, none, either, neither, ये डिटर्मिनर्स भी यूज होते हैं।
और एट द सेम टाइम इनको हम प्रोनाउन की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें बोला गया है अगर ये प्रोनाउन की तरह यूज़ हो रहे हैं या फिर किसी एडजेक्टिव की तरह यूज़ हो रहे हैं, so they should be followed by third person singular verb. इनके बाद थर्ड पर्सन सिंगुलर वर्ब आप यूज करोगे। एक एग्जांपल से देखते हैं, neither of the two boys. यहाँ पे नीदर क्या है? प्रोनाउन है। कैसे पता लगा? क्योंकि इसके बाद कोई भी नाउन लिखा नहीं गया, नीदर के बाद कोई भी सब्जेक्ट नहीं लिखा गया, तो नीदर क्या हो गया? It means it's a pronoun. Neither of the two boys have done it. अब यहाँ पे जो द टू बॉयज लिखा है ये प्लूरल है, नो डाउट, लेकिन यहाँ पे नीदर जो प्रोनाउन है, नीदर जो है एज अ प्रोनाउन यूज हुआ है, तो इसका मतलब जैसे इसमें बताया गया है neither, either, none, anyone, each, every used as a pronoun और adjective, they should be followed by a third person singular verb. अब आपको ये तो पता चल गया होगा कि भाई इसमें ये जो प्रेपोजिशन लिखी है ऑफ, राइट, और इसके अंदर एंड यूज किया गया है कंजंक्शन। तो इसमें देखिए पहले तीन सेंटेंसेस में देखिए ऑफ यहाँ पे भी है, तीनों में ऑफ है। तो इस ऑफ से हमें क्या पता चल रहा है कि जो नीदर है ये क्या है? फ्रैक्शन है। किसका? एक टोटल का, द टू बॉयज। ये क्या है? द टू बॉयज क्या है? टोटल ऑफ समथिंग, ये पूरा का पूरा टोटल है। और ये नीदर क्या है? ये फ्रैक्शन है। फ्रैक्शन बोले तो ये इसका पार्ट है, द टू बॉयज का ये एक पार्ट है। Neither of the two boys, neither of the two boys, total क्या है? टू बॉयज, उसका पार्ट क्या है? ये नीदर, और नीदर क्या है? प्रोनाउन। और ऑफ क्या है? एक प्रेपोजिशन है। प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट क्या है? द टू बॉयज। अगर ये ऑब्जेक्ट हो गया तो ये ऑब्जेक्ट इस वर्ब का सब्जेक्ट बन ही नहीं सकता, तो ये क्या हो गया? ऑब्जेक्ट हो गया। तो बचा क्या? नीदर, जो कि एक प्रोनाउन है और सब्जेक्ट की तरह बिहेव कर रहा है। और जब ये एज ए प्रोनाउन यूज हो रहा है तो आपको यहाँ पे वर्ब कैसे यूज करनी पड़ेगी? Third person singular verb. Okay, तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे जो वर्ब आएगी वो आएगी हैज, तो हैव को आपको ड्रॉप करना पड़ेगा, हैज यूज करना पड़ेगा। ऐसे ही सेकंड केस के अंदर देखिए, the students is a part, each is a fraction of it. Okay, no sorry, the student is the total, each is a part of this. तो ईच जो है एज अ किसकी तरह यूज हुआ है? प्रोनाउन की तरह यूज हुआ है। जब ये प्रोनाउन की तरह यूज हुआ है तो आपको यहाँ पे वर्ब कैसी यूज करनी पड़ेगी? थर्ड पर्सन सिंगुलर वर्ब। तो यहाँ पे आर की जगह आप क्या यूज करोगे? इज यूज करोगे, आर को ड्रॉप कर दोगे। अगले केस में देखिए ईदर ऑफ अस, यहाँ पे ईदर जो है ये भी एक प्रोनाउन की तरह यूज हुआ है, ऑफ प्रेपोजिशन है और प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट क्या है? अस। अब इसके हिसाब से यहाँ पे हैज आपने यूज किया है तो ये बिल्कुल सही है, ये बिल्कुल सही है क्योंकि ईदर क्या है यहाँ पे एक एज अ प्रोनाउन यूज हुआ है और अस ज-, अस जो है ये ऑफ का ऑब्जेक्ट बन गया। तो हमारे पास जो वर्ब है वो सिंगुलर है, ईदर के हिसाब से सिंगुलर वर्ब बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं every boy and every girl. यहाँ पे बॉय क्या है? It's a subject. एवरी क्या है? उसका डिटर्मिनर। यहाँ पे गर्ल क्या है? Girl is also a subject. और एवरी क्या है? Every is a, understand this, every is again a determiner. तो यहाँ पे ये जो बॉय है और ये जो गर्ल है दोनों सब्जेक्ट हैं और इनके लिए डिटर्मिनर यूज किया गया है एवरी। और एवरी डिटर्मिनर कैसा होता है? डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी का होता है। मतलब हर एक इंडिविजुअल को अलग अलग दिखाता है। जैसे एवरी बॉय, अगर क्लास के अंदर 20 लड़के हैं और 20 लड़कियां हैं और मैं बोलूं every boy and every girl, तो boy number 1 2 3 4 5 6 up to number 20, हर एक बॉय को इंडिविजुअली रेफर करेगा कौन? एवरी। ओके, इसीलिए ये एक डिस्ट्रीब्यूटिव नेचर का तो होता है, इसमें आप जो है वर्ब सिंगुलर ही यूज करोगे। Every boy and every girl has been invited, क्योंकि एवरी जो डिटर्मिनर इसके अंदर हमने यूज किया गया है, एवरी देखने में लगता है कि प्लूरल है, लेकिन इसका सिग्निफिकेंस क्या है, इसका नेचर क्या है, ये डिस्ट्रीब्यूटिव इन नेचर है। हर एक इंडिविजुअल को अलग से टारगेट करेगा, it is in distributive nature. तो ये जब डिस्ट्रीब्यूटिव नेचर का है, हर एक लड़का और लड़की को अलग टारगेट कर रहा है, तो इसलिए आप वर्ब जो है सिंगुलर यूज करोगे। नेक्स्ट में देखते हैं द बॉयज एंड गर्ल्स। यहाँ पे आप देखोगे the boys, determiner the boys के लिए यूज हुआ है, एंड गर्ल्स, गर्ल्स भी प्लूरल है, द बॉयज भी प्लूरल है, तो वर्ब आपकी क्या हो जाएगी, प्लूरल हो जाएगी। ठीक है, ये बात समझ में आई आपको? ये रूल है, जब आप neither, none, either, anyone, each, every को जब आप एज अ प्रोनाउन यूज करोगे तो जो इसमें वर्ब यूज होगी वो थर्ड पर्सन सिंगुलर वर्ब के हिसाब से आएगी, राइट। नेक्स्ट देखते हैं, when none is used with countable nouns, दो दो ऑप्शन आपके पास। देखिए, जब आप नन प्रोनाउन को, नन कैसा प्रोनाउन है, इनडेफिनेट प्रोनाउन है, जब नन को आप किसी काउंटेबल नाउन के साथ यूज करते हो और नन को जब आप किसी अनकाउंटेबल नाउन के साथ यूज करते हो, दो ऑप्शन है। नन जब किसी काउंटेबल नाउन के साथ यूज होगा तो आप उसमें जो वर्ब है सिंगुलर प्लूरल जो भी मन कर रहा है यूज कीजिए। अगर आप नन किसी अनकाउंटेबल नाउन के साथ यूज करोगे तो वहां पे वर्ब आपको सिर्फ सिंगुलर वर्ब ही यूज करनी पड़ेगी। यहाँ पे वर्ब क्या है, अनकाउंटेबल नाउन, यहाँ पे बॉयज क्या है, काउंटेबल नाउन। तो इस हिसाब से वर्ब हैज यूज कीजिए या फिर हैव यूज कीजिए, डजेंट मैटर। CAPF में आ चुका है, ये भी आ चुका है, ठीक है, दोनों ऑप्शंस CAPF के अंदर पूछे जा चुके हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जब हम डील करेंगे तो मैं बताऊंगा, लेकिन ये कॉन्सेप्ट आपको याद करना है। नेक्स्ट रूल देखते हैं, वन प्लूरल नाउन, जब कोई भी प्लूरल नाउन किसी स्पेसिफिक अमाउंट या फिर किसी सम या फिर किसी डिस्टेंस या फिर किसी क्वांटिटी या फिर किसी टाइम पीरियड को डिफाइन करता है as a whole, here the keyword is as a whole, as a whole, ठीक है, the verb should be singular. उस केस में आप जो वर्ब है सिंगुलर यूज करोगे। यहाँ पे कीवर्ड है होल, मतलब पूरी क्वांटिटी के अंदर। जैसे इसके अंदर देखिए फोर माइल्स, अब ये जो फोर माइल्स है ये क्या है, सम है या डिस्टेंस है, इट्स अ डिस्टेंस। तो ये जो डिस्टेंस जरूर है और ये जो फोर माइल है ये कलेक्टिवली डिफाइन कर रहा है, मतलब एज अ होल हम इसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं। फोर माइल्स, चार माइल जो डिस्टेंस है कलेक्टिवली है, जो एक बहुत बड़ा डिस्टेंस नहीं होता। Four miles are not a long distance. अगर हम पूरे के पूरे उस डिस्टेंस को एज अ होल टारगेट कर रहे हो तो वहां पे आप जो वर्ब यूज करोगे सिंगुलर यूज करोगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपने जो यूज किया है आर, इसकी जगह आप इज यूज करोगे। टू हंड्रेड रुपीज, अब ये देखिए टू हंड्रेड रुपीज ये क्या है, क्या ये सम है, अमाउंट है, what is this, it's a it's a amount, ठीक है, सम नहीं है ये अमाउंट है। दो सौ रुपये, अब दो सौ रुपये का अमाउंट जो है हम इसको पूरा एज अ होल क्या कर रहे हैं, रेफर कर रहे हैं, टू हंड्रेड रुपीज़। अब ये एज अ होल रेफर कर रहे हैं या फिर ऐसा कि एक एक रुपया, एक रुपया, दो रुपया, दस रुपये, पाँच रुपये, दस रुपये, जो भी है। सो, हम इसको एज अ होल रिप्रेजेंट कर रहे हैं। Two two hundred rupees were a large amount for large amount fifty years ago. तो यहाँ पे हम वॉज यूज करेंगे क्योंकि हम इस पूरे के पूरे अमाउंट को क्या कर रहे हैं, रेफर कर रहे हैं। तो यहाँ पे वर ड्रॉप हो जाएगा, इसकी जगह वॉज आ जाएगा। Two hundred rupees were lost. अब ये देखिए, ये ठीक है, यहाँ पे हमने जो वर्ब यूज किया प्लूरल यूज किया है, यहाँ पे हम जो है इस पूरे अमाउंट को रेफर नहीं कर रहे। यहाँ पे तो हमने इसको स्पेसिफाई कर दिया था कि दो सौ रुपये का जो अमाउंट होता था पचास साल पहले वो बहुत बड़ा अमाउंट होता था, लेकिन टू हंड्रेड रुपीज़ वर लॉस, दो सौ रुपये जो है गुम हो गए हैं। अब आपको ये नहीं पता दो सौ रुपये का जो अमाउंट है वो टोटल अमाउंट गुम गुम हुआ या फिर या फिर एक बार पचास रुपये गुम हुए या सौ रुपये गुम हुए, तो हम उसको टोटल रेफर नहीं कर रहे हैं। So two hundred rupees were lost, here it is correct. तो ये छोटे छोटे कॉन्सेप्ट हैं, आपको याद रखने पड़ेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, अगर किसी कंपाउंड सेंटेंस के अंदर अगर कोई ऑक्सिलरी वर्ब यूज हो रही है और कोई प्रिंसिपल वर्ब यूज हो रही है, in a compound sentence when both auxiliary verb and principal verb अगर यूज हो रही है एंड अगर उनके साथ कोई, अगर उनके साथ अगर suppose in a compound sentence both auxiliary verb and principal verb should be mentioned separately if they differ in number. तो ये कह रहा है अगर कोई कंपाउंड सेंटेंस है, अगर उनके अंदर दो सब्जेक्ट हैं और दोनों सब्जेक्ट के लिए कोई, दोनों सब्जेक्ट के लिए वर्ब जो है अलग अलग यूज हुई है, दोनों सब्जेक्ट के लिए वर्ब जो है अलग अलग यूज हुई है और दोनों सब्जेक्ट के नंबर जो हैं वो अलग अलग हैं, शायद पहले वाला सब्जेक्ट जो है सिंगुलर है, दूसरे वाला सब्जेक्ट प्लूरल है, तो उस केस के अंदर one verb can not act for both the clauses. ये ये क्वेश्चन आपके आते हैं CAPF एग्जाम में आते हैं, जिसमें करेक्ट द सेंटेंसेस वाले क्वेश्चन ऐसे ही पूछे जाते हैं कि हम एक ही वर्ब जो है दोनों सब्जेक्ट के लिए यूज कर लेते हैं तो वो गलती हो जाती है। अब इस केस में देखिए, पहला सेंटेंस है he has not and will not marry in near future. यहाँ पे ही जो है सब्जेक्ट हो गया और हैज नॉट जो है ये उसके लिए वर्ब यूज होगी, हैज जो है ऑक्सिलरी वर्ब है, ही के हिसाब से ठीक है, नॉट जो है ये एडवर्ब ऑफ नेगेशन है, एंड जो है कंजंक्शन है। उसके बाद मैंने लिखा विल जो कि ये क्या है, मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब। उसके बाद फिर मैंने नॉट लिखा जो कि क्या है, एडवर्ब ऑफ नेगेशन। फिर मैंने मेन वर्ब यूज की है एक ही, यहाँ पे तक, यहाँ पे मैंने अभी तक एक भी मेन वर्ब यूज नहीं की, सिर्फ यहीं पे मैंने मेन वर्ब यूज की है। तो इस मेन वर्ब का सब्जेक्ट कौन हो गया, ही।
अगर मैं ध्यान से देखूं, अगर इसी का सब्जेक्ट क्या है, ही है, और इसके लिए ऑक्सिलरी वर्ब हैज यूज हुई है और इसकी जो मेन वर्ब मैरी है, तो ये तो गलत हो गया ना। और मैंने आपको बताया था हैज के साथ आप जब भी कोई वर्ब लिखोगे सपोज, तो वो जो वर्ब है थर्ड फॉर्म के अंदर होनी चाहिए। लेकिन मैरी जो है ये फर्स्ट फॉर्म है, क्योंकि विल जो है ऑक्सिलरी वर्ब है या फिर मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब है, जिसके साथ आप जो वर्ब यूज करोगे हमेशा बेस फॉर्म के अंदर होगी। तो ये ठीक है, विल नॉट मैरी ठीक है, विल के साथ बेस फॉर्म यूज होगी, लेकिन हैज के साथ तो वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज करनी पड़ेगी। तो आपने यहाँ, आप यहाँ इसको कॉमन नहीं यूज कर सकते, तो नोट के बाद आपको वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज करनी पड़ेगी, जो कि क्या होगी, मैरिड, फिर ये ठीक हो जाएगा। So place married after has, तो ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा। सेकंड केस के अंदर देखते हैं, she is intelligent but her sister dull. अब सी सब्जेक्ट हो गया, इज क्या होगी, ऑक्सिलरी वर्ब होगी। यहाँ पे ऑक्सिलरी वर्ब नहीं है, यहाँ पे ये ऑर्डिनरी वर्ब की तरह यूज हो रहा है, ठीक है, क्योंकि इंटेलिजेंट क्या है, इंटेलिजेंट इट्स एन एडजेक्टिव, ये कॉम्प्लीमेंट है किसके लिए, शी के लिए। तो इंटेलिजेंट एक एडजेक्टिव है और कॉम्प्लीमेंट है जो कि शी को डिफाइन कर रहा है, तो इज क्या होगी, ऑर्डिनरी वर्ब होगी और लिंकिंग वर्ब की तरह काम कर रहा है। फिर हमने बट कंजंक्शन लिखा, फिर उसके बाद हमने लिखा her sister, she is intelligent but her sister. अब यहाँ पे सिस्टर के बाद मैंने क्या लिखा है, दोबारा दूसरा एडजेक्टिव जो कि डल है, लेकिन यहाँ पे मैंने कोई भी ऑक्सिलरी वर्ब यूज नहीं की। अब यहाँ पे ऑक्सिलरी वर्ब तो यूज करना ही पड़ेगा, क्योंकि अगर सपोज कीजिए मैं इसको ही ऑक्सिलरी, सॉरी इसको ही मैं वर्ब मान लूँ, ऑर्डिनरी वर्ब मान लूँ हर सिस्टर के लिए, तो ये गलत हो जाएगा। She is intelligent but her sister is dull, her sisters is dull, क्योंकि सिस्टर्स यहाँ पे प्लूरल है तो यहाँ पे इज नहीं यूज कर पाओगे, आपको यहाँ पे आर यूज करना पड़ेगा। तो ये जो सेंटेंस है ये गलत हो जाएगा, आपको यहाँ पे सिस्टर्स के बाद आर लिखना पड़ेगा, ठीक है, फिर ये ठीक हो जाएगा। Next is he surrendered before the court and sent to the jail. अब ही के बाद आपने वर्ब की सेकंड फॉर्म लिखी है surrendered before the court and sent to the jail. अब ये जो वर्ब है सेंट, इसका सब्जेक्ट कौन है, ही। अगर इसका सब्जेक्ट ही हो गया, he sent to the jail, मतलब वो उसका डूअर हो गया, उसने किसी को जेल में भेजा, लेकिन उसने तो सरेंडर किया और उसको जेल भेजा गया है, तो इस वर्ब को पैसिव के अंदर कन्वर्ट करना पड़ेगा, क्योंकि ये इसका डूअर नहीं हो सकता, ये इस वर्ब का रिसीवर है। तो उसको जेल में भेजा गया, तो इसलिए क्या करोगे आप यहाँ पे इस वर्ब को पैसिव बना दोगे, तो आप यहाँ पे वॉज का यूज करोगे सेंट से पहले, तो फिर ये ठीक हो जाएगा। अब इस केस के अंदर देखिए, she disappeared last month and found dead near a well last night, near a well last night. तो शी डिसअपियर्ड, डिसअपियर्ड वर्ब की सेकंड फॉर्म है, last month point of time है, एंड कंजंक्शन हो गया, उसके बाद एक वर्ब लिखी आपने फाउंड, वर्ब की सेकंड फॉर्म है, डेड एडजेक्टिव हो गया, नियर प्रेपोजिशन होगी, ए वेल उसका ऑब्जेक्ट हो गया, लास्ट नाइट क्या हो गया, it's a point of time. अब इस केस के अंदर देखिए, ये जो फाउंड वर्ब है, इस फाउंड वर्ब का सब्जेक्ट कौन है, शी। अब फाउंड कैसी वर्ब होती है, फाउंड कैसी वर्ब होती है, फाउंड ट्रांजिटिव है इंट्रांजिटिव वर्ब है। फाउंड अगर फाउंड का मतलब आपको कुछ मिला होता है, ठीक है, तो अगर ये टू सम एक्सटेंट ये यहाँ पे आप देखोगे इट्स अ वर्ब और ये एक्टिव सेंटेंस के अंदर यूज़ किया गया है, तो उसको कुछ मिला। शी डिसअपियर्ड, वो पिछले महीने गुम हो गई, एंड शी फाउंड डेड, उसको कोई डेड मिला, लेकिन शी वॉज फाउंड डेड, यहाँ पे वो एक्टिव डूअर नहीं है उसकी, वो रिसीवर है उस एक्शन की, वो मिली ना कि उसको कुछ मिला। अगर वो रिसीवर है उस एक्शन की तो यहाँ पे इसको पैसिव फॉर्म के अंदर बनाना पड़ेगा, फाउंड से पहले आपको वॉज लिखना पड़ेगा, ठीक है, फिर ये ठीक हो जाएगा। तो ये बेसिक चीज़ें हैं कि किसी कंपाउंड सेंटेंस के अंदर, कंपाउंड सेंटेंस कौन होते हैं, कंपाउंड सेंटेंस जिसमें हम ऐसे कंजंक्शन यूज करें, कौन से, fan boys, fan boys, fan boys बोले तो एफ स्टैंड्स फॉर फोर, ये फोर हो गया, ये एंड हो गया, A for and, N for nor, B for but, O for or, Y for yet, S for so. तो ये बन गया आपका फैन बॉयज। तो ये कंजंक्शन जिस भी सेंटेंस के अंदर यूज होते हैं वो कंपाउंड सेंटेंस बनाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, inverted form of verb is used in the following cases. Inverted form का हम पहले कॉन्सेप्ट कर चुके हैं, लेकिन इसके अंदर भी देख लीजिए। जब इन्वर्टेड फॉर्म ऑफ वर्ब की अगर हम बात करें तो मैंने आपको वॉइसेस में भी बताया था जब हम डिस्कशन कर रहे थे inverted form of, sorry voice में नहीं, सब जब हम सिलेबस डिस्कस कर रहे थे, तो इन्वर्टेड फॉर्म ऑफ वर्ब का मतलब है आप सेंटेंस की शुरुआत किसी एडवर्ब से करें। जब आप सेंटेंस की शुरुआत किसी एडवर्ब से करोगे तो आपको पता लग जाना चाहिए कि इसके अंदर inverted form of verb and subject का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस होगा। तो उस केस में हम क्या करते हैं, सब्जेक्ट से पहले कोई हेल्पिंग वर्ब लगा देते हैं। जैसे इस केस में देखिए शी से पहले हमने डिड लगा दिया हेल्पिंग वर्ब, और ये करते क्यों हम, किसी एक्शन को एम्फसाइज करने के लिए, बस इतना याद रखिए। जब inverted form of verb is used in the following cases, when the sentence is introduced by an adverb, जब कोई भी सेंटेंस जो है किसी एडवर्ब से इंट्रोड्यूस होगा, and the verb is meant to express a wish और प्रेयर, दो केसेस के अंदर आप इन्वर्टेड फॉर्म ऑफ वर्ब जो है यूज करोगे। जिस केस में कोई भी सेंटेंस की शुरुआत अगर किसी एडवर्ब से होती है या फिर किसी सेंटेंस के अंदर कोई विश की जाती है या फिर प्रे की जाती है, तो वहां पे आप inverted form of verb use करोगे। कहने का मतलब है सब्जेक्ट से पहले आपको कोई हेल्पिंग वर्ब यूज करनी पड़ेगी। एक एग्जांपल आपके सामने है, she quickly did, she quickly did she finish, sorry, so quickly did she finish her work that we were surprised. तो ये बिल्कुल सही है। सो क्विकली एडवर्ब हो गया, शी जो हो गया सब्जेक्ट हो गया, डिड हो गया ऑक्सिलरी वर्ब, फिनिश हो गया बेस फॉर्म, क्योंकि डू डज और डिड के साथ बेस फॉर्म यूज होती है वर्ब की, हर वर्क हो गया ऑब्जेक्ट, दैट हो गया कंजंक्शन, और ये दूसरी क्लोज हो गई। सेकंड देखिए, may you succeed in life. अब may you succeed in life ये क्या है, it's a what, it's a, it's a prayer, may you succeed in life. तो हमने यहाँ पे क्या किया है, वर्ब की यहाँ पे बेस फॉर्म ही यूज किया एक हिसाब से, लेकिन इसको बताना कोई ज़्यादा फायदेमंद नहीं है। आप इसको देखिए, हार्डली और स्कार्सली, एडवर्ब है, आई सब्जेक्ट है, उससे पहले मैंने वर्ब की ऑक्सिलरी वर्ब यूज़ कर ली, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ कर ली, और उसके बाद आप देखोगे व्हेन द प्लेन अराइव्ड। अब काफ़ी लोगों का डाउट ये रहता है, सर यहाँ पे कब हमें पास्ट परफेक्ट यूज़ करना पड़ता है हैड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म, और कब हमें डिड प्लस वर्ब की बेस फॉर्म यूज़ करनी पड़ती है। आप इसको कैसे भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन जनरली जब आपको कोई पॉइंट ऑफ टाइम दिया जाएगा, यहाँ पे व्हेन जो है ये कंजंक्शन ऑफ अ टाइम है जो किसी पॉइंट ऑफ टाइम को बता रहा है, द प्लेन अराइव्ड, उसके साथ ये टाइम भी लिखा गया है जिस टाइम पे वो प्लेन अराइव हुआ, when the train, when the plane arrived. तो हार्डली और scarcely had I reach this airport, जब, जब तक मैं उस एयरपोर्ट पे पहुँचा द ट्रे द प्लेन अराइव्ड, तो ये वाला एक्शन हो चुका था, ठीक है। तो इस केस के अंदर क्या किया गया है, ये hardly had I reached the airport, ये हैड आई रीच जो लिखा गया है ये पास्ट परफेक्ट टेंस है, ये वाला एक्शन जो है इससे पहले हुआ है, प्लेन के आने से पहले ये एक्शन हो चुका है, हैड आई रीच्ड। तो अगर आपको ये इस तरह से दिखाना है कि कोई एक्शन दूसरे एक्शन से पहले हो चुका है तो आप उसको परफेक्ट टेंस के अंदर लिखेंगे, पास्ट परफेक्ट के अंदर लिखेंगे, तो ये बिल्कुल सही तरीका है। इसमें देखिए no sooner she arrived than she started laughing. अब इस केस के अंदर देखिए डिड के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज हुई है। क्यों यूज की गई है? क्योंकि यहाँ पे जो देन है ये कंजंक्शन ऑफ अ कंपैरिजन है, यहाँ पे व्हेन जो है ये कंजंक्शन ऑफ अ टाइम है, और ये टाइम है इस टाइम पीरियड से पहले, इस टाइम से पहले कोई एक्शन ये हो गया है, इसलिए हमने इसमें पास्ट परफेक्ट यूज किया। लेकिन यहाँ पे हम कोई एक्शन का कंपैरिजन कर रहे हैं, हम यहाँ पे ये नहीं दिखा रहे कि इस एक्शन से पहले ये एक्शन हो गया है। तो इस केस के अंदर जो है हमने इसमें पास्ट इंडेफिनिट टेंस यूज किया है, डिड के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ठीक है। ये, ये बहुत बड़ा आपके सामने डाउट रहता है, तो ये क्लियर हो गया। बस यही याद रखना, जिसमें व्हेन होगा कंजंक्शन ऑफ अ टाइम और उसके साथ कोई टाइम लिखा होगा, अगर इस एक्शन से पहले आपको कोई दूसरा एक्शन दिखाना है जो पहले हो चुका है तो उसको पास्ट परफेक्ट के अंदर लिखोगे। दूसरे के अंदर देन कंजंक्शन लिखा होता है, तो देन कंजंक्शन किस लिए यूज होता है? टू कंपेयर टू एक्शंस, इस एक्शन को और एक्शन को कंपेयर करने के लिए, ना कि इस एक्शन से पहले ये बताने के लिए कि ये वाला एक्शन हुआ है। तो इस केस में आप पास्ट इंडेफिनिट टेंस को यूज करोगे, ठीक है। I know interpretation आपके दिमाग के कई बार ऊपर जा रही होगी, लेकिन आपको समझना पड़ेगा, यही एक तरीका है। नेक्स्ट देखते हैं rule number seven, the verb in the following cases is used in singular form. इन सभी केसेस के अंदर जो वर्ब है वो सिंगुलर फॉर्म के अंदर यूज करनी पड़ेगी। जब दो सिंगुलर नाउन जो है किसी सेम पर्सन को डिनोट कर रहे हो बाय वन आर्टिकल। अब देखिए इस केस के अंदर कलेक्टर क्या है? सिंगुलर नाउन। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट क्या है? सिंगुलर नाउन। इसके लिए एक आर्टिकल यूज किया गया है, बिल्कुल सही, द कलेक्टर और द डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट। तो इसके लिए जब आप कोई भी वर्ब यूज करोगे वो सिंगुलर यूज करोगे, इज आएगा। इस केस में देखिए द एम ऑब्जेक्ट, एम कैसा सब्जेक्ट है? सिंगुलर। ऑब्जेक्ट कैसा सब्जेक्ट है? सिंगुलर। और इनके लिए एक ही आर्टिकल यूज किया गया है द, तो इनके लिए जो वर्ब यूज होगी वो कैसी होगी? सिंगुलर। तो इस जो है यहाँ पे ठीक यूज हुई है, राइट। नेक्स्ट देखते हैं, The sum and substance, अब जो सम है सिंगुलर है, सब्सटेंस क्या है सिंगुलर है, इनके लिए आर्टिकल एक ही यूज किया गया है तो इसलिए जो वर्ब आएगी वो सिंगुलर आएगी। Bread and butter are sold here, अब जो ब्रेड है एक अलग है, ब्रेड, ब्रेड एंड बटर, हालाँकि ब्रेड भी सिंगुलर है बटर भी सिंगुलर है, ओके, आ, नहीं आप इनको बता नहीं सकते सिंगुलर है प्लूरल है, you will not be able to distinguish it, but इसके लिए कोई सिंगुलर आर्टिकल यूज नहीं किया गया, मैं एक सिंगल आर्टिकल यूज नहीं किया है इसलिए हमने आर यूज किया है। लेकिन ब्रेड एंड बटर, यहाँ पे ब्रेड एंड बटर जो है, हम जो भी ग्रोसरी की शॉप पे जाते हैं वहाँ पे हम ब्रेड और बटर लेके आते हैं, तो लेकिन यहाँ पे ब्रेड एंड बटर से आपके रोजगार से मतलब है। Bread and butter is difficult to earn, आपका जो रोजगार है, जो भी आप पैसे कमाते हो, तो वो बहुत मुश्किल है वो करना। तो bread and butter is difficult to earn, जब आपको ये वाला मीनिंग कन्वे करना होता है कि कोई पर्टिकुलर चीज़ का एक सिंगल मीनिंग है, तो वहाँ पे आप सिंगुलर वर्ब यूज़ करोगे। अगर वो चीज़ अलग-अलग यूज़ हुई है, ब्रेड एंड बटर, यहाँ पे ब्रेड एंड बटर जो है सेल किए जाते हैं, तो वहाँ पे आप प्लूरल यूज़ करोगे। ऐसे ही ये डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस हैं, आप इनको देख लीजिए। जैसे आपके CAPF एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है, time and tide wait for none. अब किसी ने यहाँ पे वेट्स लिखा होगा तो वो गलत है, क्योंकि टाइम एंड टाइड, ध्यान से देखो, यहाँ पे टाइम एंड टाइड जो समय है और जो, अ, टाइड है, समुद्र के अंदर जो टाइड आती है, वो किसी के लिए वेट नहीं करती। अगर आपको लगता होगा कि ये एक ही कहावत है, ये एक ही कहावत नहीं है, ये टाइम अलग रिप्रेजेंट कर रहा है और टाइड अलग रिप्रेजेंट कर रहा है और दोनों किसी के लिए वेट नहीं करते। तो यहाँ पे आपने जो वर्ब यूज की है ये प्लूरल वर्ब यूज की है। स्लो एंड स्टडी जो है, देखिए इस केस के अंदर आप इससे पूरा समझ जाओगे। अब slow and steady wins the race, slow and steady एक ही आदमी के लिए बताया गया, जो भी आदमी स्लो है और स्टडी है वो रेस जीत जाएगा। यहाँ पे जो वर्ब है सिंगुलर वर्ब यूज की गई है, लेकिन टाइम एंड टाइड जो है अलग-अलग यूज हो रहा है, ठीक है। इस केस में हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन इज, ओके, सो जल्दी से नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। रूल नंबर 8, जब कोई भी सेंटेंस आपका किसी इट प्रोनाउन से शुरुआत होती है, तो इट प्रोनाउन से जब भी शुरुआत होगी तो वर्ब जो है इट के अकॉर्डिंग आएगी। लेकिन दूसरे केस में जब आपके सेंटेंस के अंदर देयर या फिर किसी इंटेरोगेटिव प्रोनाउन से शुरुआत होगी तो वहाँ पे जो वर्ब आएगी वो किसी प्रेडिकेट या फिर कॉम्प्लीमेंट पर डिपेंड करेगी। प्रेडिकेट क्या होता है? जो वर्ब के बाद लिखा होता है या फिर वर्ब के बाद जो भी लिखा होता है या फिर कॉम्प्लीमेंट। मैं इसको अच्छे से बता देता हूँ आप एग्जाम्पल की मदद से। यहाँ पे सेंटेंस जो है इसकी शुरुआत इट से हो रही है। It is the stars that guide, guide our destiny. अब जो है इट प्रोनाउन है, इट सिंगुलर है, इस हिसाब से वर्ब इज आ गई। लेकिन यहाँ पे जो देयर है, ये देयर और इंटेरोगेटिव प्रोनाउन जब भी सेंटेंस में एज ए सब्जेक्ट की तरह बिहेव करेंगे तो इसके अकॉर्डिंग कभी भी वर्ब नहीं आएगी। वर्ब किसके अकॉर्डिंग आएगी? इस प्रेडिकेट के। A boy in the classroom, a boy क्या है? सिंगुलर, तो बॉय के अकॉर्डिंग क्या आएगी? वर्ब आएगी। दूसरे केस में भी देखिए देयर, यहाँ पे देयर क्या है? एज ए सब्जेक्ट यूज हुआ है, लेकिन वर जो है ये a boy and a teacher के हिसाब से आया है, क्योंकि देयर का खुद का कोई नंबर नहीं होता और देयर के बाद जो वर्ब लिखी होती है और उसके बाद जो कॉम्प्लीमेंट लिखा होता है उसके अकॉर्डिंग ही हम वर्ब यूज करते हैं। अब यहाँ पे देखिए there lives a boy, there lives a boy, there lives a boy who is my best friend, तो ये भी ठीक है। यहाँ पे क्या है? सिंगुलर हमने इसको यूज किया, there lives a boy, single boy की बात हो रही है, तो इस हिसाब से इसको हम यूज करते हैं, राइट। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए रूल नंबर नाइन्थ है, ये रूल भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जब आप किसी भी सिंगुलर और प्लूरल वर्ब को किसी नाउन के साथ यूज करते हो, ओके, तो उनके यूसेज जो हैं सिंगुलर और प्लूरल वर्ब के थोड़े चेंज हो जाते हैं। It depends upon the number, means and wages. उसका नंबर क्या है, मीन्स क्या है, वेजेस क्या है, उस पर डिपेंड करता है, राइट। तो ये जो वाला कॉन्सेप्ट है ये बहुत बड़ा हो जाएगा, rule number ninth and rule number tenth and rule number, हाँ, इसको हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। Now it's the time, I, I should leave here, ठीक है। तो, अ, वर्ब के अंदर आज, अ, इतना ही था। बाकी जो रूल नंबर नाइन्थ और टेंथ है इसके लिए मैं सेपरेट वीडियो बना दूंगा, because I am running out of time and, uh, some teachers have arrived, they need to take their class. So thank you.